इससे पहले हमने जाना था कि कैसे गूगल पे में और पेटीएम में ऑटो पेमेंट को कैंसिल किया जाता है और आज हम जानेंगे कि कैसे Phonepe में ऑटो पेमेंट को कैंसिल किया जाता है। अगर आपने कोई भी सब्सक्रिप्शन लेके रखा है, जैसे कि Netflix subscription, Amazon Prime, Hotstar या फिर कोई अन्य प्रकार का सब्सक्रिप्शन लेके रखा है और आपके अकाउंट से हर महीने पैसे माइनस हो रहे, कम हो रहे और आप चाहते हो वो सब्सक्रिप्शन लिया है उसे आपको कैंसिल करना है ताकि आपके अकाउंट से कोई भी पैसा माइनस ना हो, कम ना हो, तो आप बड़ी आसानी से जो भी आपने सब्सक्रिप्शन लिया है उस ऑटो पेमेंट को आप कैंसिल कर सकते हो, उस सब्सक्रिप्शन को आप कैंसिल कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कैसे Phonepe में ऑटो पेमेंट को कैंसिल किया जाता है, बंद किया जाता है। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं card Pandit dot com. Video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप चाहते हो किसी भी life time free credit card के लिए अप्लाई करना, पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करना या फिर फ्री में मूवी देखने जाना चाहते हो तो आपको हमारे दिए गए लिंक पर क्लिक करना है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप हमारे दिए गए लिंक पर क्लिक करेंगे तो वो लेके जाएगा हमारे ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, जहां पर आपको मल्टीपल क्रेडिट कार्ड देखने को मिल जाती है जो लाइफ टाइम फ्री है। और तो और यहाँ पे फ्री में मूवी टिकट देखने के लिए क्रेडिट कार्ड भी देखने को मिल जाते हैं। अगर आप चाहते हो पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करना तो पर्सनल लोन भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अगर आप चाहते हो रेफर करके अर्न करना तो यहाँ पे आप रेफर करके अर्न भी कर सकते हो। तो जो भी आपको क्रेडिट कार्ड पसंद आता है आपको सिर्फ उसके ऊपर क्लिक करना है, आपकी personal detail, official detail fill करनी है और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपको इमीडिएट बताएगा आपको ये क्रेडिट कार्ड मिलेगा या नहीं। लेकिन हमारे दिए गए लिंक से अप्लाई करते हो तो ज़्यादा चांसेस होते हैं क्रेडिट कार्ड मिलने के। तो अप्लाई लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो Phonepe में ऑटो पेमेंट को कैंसिल करने के लिए सबसे पहले आपको Phonepe एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपका पासवर्ड पूछेगा और इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो मुझे मेरे ऑटो पेमेंट को कैंसिल करना है Phonepe में, तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा प्रोफाइल का आइकन दिखाई देगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो पे लिखा हुआ है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे Phonepe में एक सब्सक्रिप्शन चल रहा है जो है हॉटस्टार का, और यहाँ पे उसका पेमेंट है 149 वाज पेड 12 नवंबर 2023 को मैंने ये पेमेंट किया है। साथ ही मैं इसके अंदर जाऊंगा तो यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी इससे रिलेटेड, जैसे कि मैंने हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन लिया है, ऑटो पे यहाँ पे एक्टिवेट है, मतलब 3 महीने में मेरा यहाँ पे चार्जेस लगने वाले हैं, मेरे अकाउंट से ऑटोमेटिक पैसा जाने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पे हो चुका है। यहाँ पे ऑटो पेमेंट सेटिंग है, जैसे कि मेरे 3 महीने में यहाँ पे 299 चार्जेस जाने वाले, यहाँ पे देख सकते हो क्वार्टरली यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे कौन से अकाउंट से जा रहे हैं, कौन से बैंक अकाउंट से जा रहे हैं, ये भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आप व्यू ऑटो पे हिस्ट्री करेंगे तो जो भी आपने ऑटो पे रखा है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ अगर आप चाहते हो कुछ समय के लिए आपको पेमेंट रुके, आपका पेमेंट आपके अकाउंट से ना जाए, तो यहाँ पे आप पॉज भी कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो उस ऑटो पेमेंट को कैंसिल ही करना तो यहाँ पे आप कैंसिल भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो डिलीट ऑटो पे करके है, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो मुझे मेरे हॉटस्टार का ऑटो पेमेंट कैंसिल करना है, इसलिए यहाँ पे मैं डिलीट ऑटो पे उसके ऊपर क्लिक करूंगा। डिलीट ऑटो पे पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो एक बार फिर से पूछ रहा है आप कंफर्म हो इसे कैंसिल करना, तो आप कंफर्म पे क्लिक कर सकते हो, अगर नहीं तो कैंसिल कर सकते हो। मैं कंफर्म हूँ, मुझे ये कैंसिल ही करना है, इसलिए यहाँ पे मैं कंफर्म के ऊपर क्लिक करूँगा। इसके बाद मेरे यूपीआई आईडी का पासवर्ड यहाँ पे एंटर करूंगा। तो जो भी आपका यूपीआई आईडी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे एंटर करना होता है। तो मैं मेरा यूपीआई आईडी पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। यूपीआई आईडी का पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ पे मैं एंटर कर दूंगा। जैसे यहाँ पे मैं एंटर करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो ऑटो पे रिमूव सक्सेसफुली यहाँ पे आ चुका है, auto pay has been deleted. तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो ऑटो पे था वो सक्सेसफुली कैंसिल हो चुका है, डिलीट हो चुका है। तो कुछ इस तरह से आप बड़ी आसानी से Phonepe में ऑटो पेमेंट को कैंसिल यानी कि बंद इस तरीके से कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है यह छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।